गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 6 की इंग्लिश की worksheet नंबर 6 को कंप्लीट करेंगे। बेटा इस worksheet में हम वॉवल्स के बारे में जानेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। बेटा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the letter from the box and complete the spellings of the words. तो यहाँ पर बेटा हमें इस बॉक्स में कुछ लेटर्स दिए गए हैं, इनकी हेल्प से हमें यहाँ जो नीचे हमें कुछ पिक्चर्स और वर्ड्स दिए हैं उसमें ब्लैंक्स हैं, उनको कंप्लीट करना है। तो बेटा यहाँ पे हमारी फर्स्ट इमेज जो है ये सन है, तो सन में एस यू एन, यहाँ पे यू आ जाएगा सन। नेक्स्ट पिग है, P I G pig. Next pot, P O T pot. तो ये सारे लेटर्स हम यहाँ से ले रहे हैं। नेक्स्ट बेटा ये kite, K I T E kite. Next leg, L E G leg. Next है फैन, यहाँ से ए लेंगे, एफ ए एन फैन। यहाँ ये है नेक्स्ट इमेज है आउल, तो O W L owl. Next है बेटा bell, B E double L bell. तो ये हमारे इन सभी लेटर्स की हेल्प से हमने इन वर्ड्स को कंप्लीट कर लिया। बेटा द लेटर्स यहाँ पे जो लिखा हुआ है इस बॉक्स में, the letters A E I O U are vowels. तो बेटा जो ये ए ई आई ओ यू होते हैं ये हमारे वॉवल्स होते हैं ए टू जेड में, और all others letters are consonants. तो बाकी जो होते हैं वो हमारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। जैसे हिंदी में हमारे स्वर और व्यंजन होते हैं, इसी तरह से इंग्लिश में हमारे वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो वॉवल्स कौन-कौन से होते हैं? ए ई आई ओ यू, ये पांच लेटर जो है हमारे ये वॉवल्स होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, colour the vowels pink and the consonants yellow. तो यहाँ पर जो हमें ये लेटर्स दिए गए हैं इसमें हमें जो वॉवल्स हैं उनको पिंक कलर करना है और जो कॉन्सोनेंट्स हैं उन्हें येलो कलर करना है बेटा। तो बेटा यहाँ पे हमारे जो लेटर्स थे ई ओ ए यू, ये हमारे वॉवल्स थे, इनको हमने पिंक कलर किया है, और एच जे और के ये हमारे कॉन्सोनेंट्स थे, तो हमें इसमें येलो कलर करना था, यहाँ पे हमने येलो कलर कर दिया है। इसी तरह से आप भी अपनी worksheet में कलर्स करेंगे। अब हम थर्ड क्वेश्चन देखते हैं बेटा। For each word fill in the missing vowel and write the new word. The first one has been done for you. तो यहाँ पर हमें अब जो है फिल इन द ब्लैंक्स में वॉवल्स फिल करने हैं और एक न्यू वर्ड फॉर्म करना है। जैसे फर्स्ट यहाँ पे हमें एग्जांपल दिया है डक का, तो यहाँ पे डी यू सी के यहाँ डक बन गया। इसी तरह से हमें नेक्स्ट भी कंप्लीट करने हैं। तो यहाँ पे जी I R L girl बन जाएगा, G I R L girl. Next है यहाँ पे बेटा बी I R D, यहाँ पे बर्ड बन जाएगा, B I R D bird. Next word बन जाएगा हमारा B A B Y baby, B A B Y baby. Next question पे आते हैं बेटा। अब नेक्स्ट है fill in the blanks with the words having the vowels, you may pick the words from the box. तो अब हमें यहाँ पे जो वर्ड्स दिए गए, यहाँ पे कुछ लेटर दिए, लेटर ए ई आई ओ इस तरह से, तो इन्हीं लेटर्स को यूज़ करके हमें यहाँ पे वर्ड्स फॉर्म करने हैं, इन वॉवल्स को यूज़ करना है और हम यहाँ पे जो इस बॉक्स में लेटर्स दिए गए, वर्ड्स दिए गए, इनकी हेल्प से इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो ऑप्शन है, इसमें एक लेटर हमें यूज़ करके एक वर्ड बना के दिखाया गया है। फर्स्ट यहाँ पे कैट, तो हम ए वॉवल से यूज़ करके जो भी वर्ड्स बन रहे हैं यहाँ बॉक्स में से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ फिल कर लेंगे। तो यहाँ पे बेटा हमारा जी ए पी गैप बन रहा है और P L A Y play, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा play, P L A Y play, और यहाँ हमारा आ जाएगा G A P gap. Next vowel है बेटा ई। अब ई से बनने वाले कौन कौन से हैं यहाँ पे, आर ई डी रेड और एन ई सी के नेक। तो यहाँ आ जाएगा हमारा आर ई डी रेड और एन ई सी के नेक। नेक्स्ट वॉवल है हमारा आई। आई से वर्ड यहाँ, बर्ड यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है, यहाँ से हम P I C K pick, P I C K pick और T I N tin, T I N tin ये चूज़ कर लेंगे। फिर है हमारा वॉवल ओ, ओ वाले वर्ड्स यहाँ से देखने हैं, डी ओ जी डॉग और टी डब्ल्यू ओ टू। तो यहाँ पे हमारा आएगा two, T W O two, D O G dog. Next vowel है बेटा हमारा यू, तो यू वाले वर्ड्स जो बच गए C U P cup, C U P cup और यहाँ पे club, C L U B club. यहाँ पे हमारी worksheet कंप्लीट होती है। I hope बच्चों आपको ये worksheet समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे हमें कोविड से रिलेटेड एक मैसेज दिया गया है, keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो हमें बेटा कोविड से बचने के लिए छः फीट और दो गज़ की दूरी बनाए रखनी है ताकि हम कोरोना वायरस से लड़ सकें।
यहाँ पे हमारी ये worksheet कंप्लीट होती है। आई होप बच्चों आपको worksheet समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको worksheet समझ आ गई है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको time से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव ए गुड डे प्यारे बच्चों।